हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CAREER HUB EDU में। This is Awinash Chandra और मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जीके, जीएस और जीए। दोस्तों, मैंने पिछले क्लास में आप लोगों को बता रखा था कि जीएस के अंतर्गत हिस्ट्री और ज्योग्राफी पढ़ाया था, बताया था उसके बारे में, और करंट अफेयर्स के बारे में भी चर्चा कर रखी। और जीएस के अंतर्गत हम लोगों ने जो ज्योग्राफी पढ़ रहा था, ज्योग्राफी के अंतर्गत INDIAN GEOGRAPHY और उस INDIAN GEOGRAPHY में भारत के संक्षिप्त परिचय के बारे में हम लोगों ने चर्चा करना था। और वो भारत के संक्षिप्त परिचय के अंतर्गत हमारे राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में हम लोगों को पढ़ने थे, जिसमें बहुत सारे राज्यों की, राज्यों का विश्लेषण मैं कर चुका हूं और आज मैं एक नए राज्यों के साथ आ रहा हूं जिसका नाम है आपका हरियाणा। तो मैं यहां पर बोर्ड पर लिख दे रहा हूं हरियाणा, एच आर फॉर हरियाणा, ठीक है ना। तो आप देखोगे हरियाणा, तो हरियाणा की राजधानी क्या है? तो सबसे पहले मैं बता दूं कि हरियाणा का जो राजधानी है, capital of हरियाणा is Chandigarh. आपको मैं पहले भी बता चुका हूं दोस्तों कि पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है और चंडीगढ़ खुद एक केंद्र शासित प्रदेश है और उसकी राजधानी भी चंडीगढ़ है। यानी दो राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है कौन? चंडीगढ़। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका सबसे बड़ा शहर कौन है, यानी हरियाणा राज्य का सबसे बड़ा, बिगेस्ट सिटी ऑफ हरियाणा, सबसे बड़ा शहर नगर कौन सा है, तो आप बोलोगे फरीदाबाद। क्या बोलना है दोस्तों? फरीदाबाद, ठीक है। ये पॉइंट करके आप लोग नोट करना, अच्छे से पढ़ना। अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी राजभाषा क्या है, जाहिर सी बात है इसकी राजभाषा क्या है, तो हिंदी है। कहीं कहीं हरियाणवी भी बोला जाता है, पंजाबी भी बोला जाता है, लेकिन बेसिकली जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, राजभाषा है, वो हिंदी। इसका गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 1966 को। इसका जो गठन हुआ था, एस्टेब्लिश्ड हुआ था फर्स्ट नवंबर 1966 को, ठीक है ना, इसको याद रखना। अब मैं चलता हूं इसके सीमा की ओर। मतलब ये जो आपका हरियाणा राज्य दिख रहा है, ये हरियाणा राज्य की सीमा कहां कहां आपको मिलेगी, तो आप देख पा रहे हो ये हरियाणा राज्य के उत्तर में आपको हिमाचल प्रदेश है, उत्तर पश्चिम में आपको पंजाब राज्य दिखेगा, दक्षिण और पश्चिम में आपको राजस्थान दिखेगा और पूर्व में आपको उत्तर प्रदेश दिखेगा। देख लो आप, ये आप देख पा रहे हो ये दक्षिण पश्चिम का क्षेत्र है, ये उत्तर पूर्व पश्चिम का क्षेत्र है, ये आपका उत्तर का क्षेत्र है और ये आपका पूर्व का क्षेत्र है। मतलब कि मैं यहाँ रफ स्केल बना दे रहा हूँ एच आर फोर हरियाणा, और हरियाणा के उत्तर में आप देखोगे तो हिमाचल प्रदेश आपको दिखेगा, है ना, और आप या पंजाब भी बोल सकते हो, है ना, ठीक है। हरियाणा के आप उत्तर में पंजाब या हिमाचल प्रदेश ले लो, मैं शॉर्ट में ले रहा हूँ हिमाचल प्रदेश। और अगर आप बात करो उत्तर और पश्चिम दिशा की ओर, तो यहां पर पंजाब बेसिक रूप से ले सकते हो, यानी नॉर्थ वेस्ट में पंजाब ले लो, नॉर्थ में आप ले लो हिमाचल प्रदेश, और दक्षिण और पश्चिम में यानी आपका साउथ वेस्ट में ले लो तो यहां पर ले लो आप राजस्थान, ठीक है, और इसके पूर्व में आप ले लो यूपी, उत्तर प्रदेश। मतलब कि जो हरियाणा राज्य है उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और राजस्थान के राज्यों से सीमा से टच करता है। आपको बता दूं कि यहां पर एक केंद्र शासित प्रदेश है, देखो मैं रेड से, अ, ये कर दे रहा हूं, इन कर दे रहा हूं, जिसका नाम है दिल्ली, है ना, दिल्ली।
लुटियंस के द्वारा स्थापित किया गया था शहर। में पहले भी कोडिंग ट्रिक में बता चुका हूं, महासंग्राम वाले एपिसोड में आप लोग देख लेना। तो ये जो दिल्ली है केंद्र शासित प्रदेश, वो भी उसी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, यानी एक दो तीन चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश को टच करता है। हरियाणा के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। आपको बता दूं कि जो भारत की सबसे लंबी नदी है वो सबसे लंबी नदी है गंगा, पवित्र नदी भी है, और ये गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है यमुना नदी, और यमुना नदी के उत्तर प्रदेश राज्य के साथ, मतलब इसके उत्तर प्रदेश यूपी राज्य के साथ पूर्वी सीमा को परिभाषित करता है, पूर्वी सीमा को परिभाषित करता है हरियाणा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली हरियाणा से तीन ओर से घिरा हुआ है। अगर आप देखोगे कि जो राष्ट्रीय राजधानी है दिल्ली, ये दिल्ली हरियाणा के तीन ओर से, मतलब दिल्ली को तीनों पार्ट से कवर करता है कौन? हरियाणा। ठीक है, अगर इसके लिंग अनुपात की बात करें, जो सेक्स रेशियो है वो है आपका 879। अगर मैं लिंग अनुपात की बात करूं तो 879 जो है ये आपका लिंग अनुपात है, सेक्स रेशियो है हरियाणा का। अगर वृद्धि दर पूछा जाए, दशकीय वृद्धि दर जनसंख्या का जो है 2001 से 2011 में, तो 19.90, 19.90 परसेंट है वृद्धि दर। और मैं पहले भी बता चुका हूं 2001 से 2011 के बीच का जनसंख्या वृद्धि दर अगर पूछे तो 19.90 परसेंट बोलोगे आप। अगर आपसे पूछा जाए कि पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है या जनसंख्या घनत्व क्या है, तो 573 इसका पॉपुलेशन डेंसिटी है। ओके, पॉपुलेशन डेंसिटी अगर मतलब जनसंख्या घनत्व अगर आपसे पूछे तो 573 इसका क्या है, जनसंख्या घनत्व यानी पॉपुलेशन डेंसिटी है। अगर आपसे पूछे कि हरियाणा राज्य का साक्षरता दर कितना है, आ, जो लिटरेसी है वो कितना है, तो साक्षरता दर है इसका 75.6 परसेंट। इसका जो लिटरेसी है, जो साक्षरता दर है हरियाणा का, वो है 75.6 परसेंट के आसपास। अगर इसमें टोटल जिले की बात करूं मैं तो टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो है, कुल जिले की संख्या यहां आपको मिलेगी 22, 22। अगर यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में बात करूं मैं तो लेजिस्लेटिव असेंबली की संख्या है यहां पर, यानी विधानसभा की संख्या है आपका 90 यानी 90। अगर लोकसभा के बारे में बात करूं मैं, यानी लोकसभा मतलब क्या, लोकसभा और राज्यसभा जो है संसद के दो सदन है, तो ये लोकसभा के बारे में बात करूं तो इसके लोकसभा के सदस्यों की संख्या है 10, जबकि राज्यसभा के बारे में बात करूंगा तो राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है 5। अगर यहाँ लेजिस्लेटिव असेंबली बताया, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं बताया, यानी विधानसभा बताया, विधान परिषद नहीं बताया, मतलब ये सदन कैसी होगी दोस्तों, तो एक सदनीय विधानमंडल होगा यहाँ पर, ठीक है ना, क्योंकि लेजिस्लेटिव असेंबली लेजिस्लेटिव काउंसिल यहाँ पर नहीं है। आपको बता दूं कि जो हरियाणा राज्य आपको दिख पा रहा है according to this map, Haryana राज्य जो दिख पा रहा है, ये हरियाणा राज्य जो है मुख्य रूप से कृषि बेस है, मतलब कृषि प्रधान राज्यों की सूची में ये लिस्टेड है। यह उत्तर भारत में स्थित, आपको दिख रहा होगा, ये भारत जो है भारत के उत्तरी भाग में पड़ता है। तो यह उत्तर भारत में स्थित एक स्थल रुद्ध राज्य है, मतलब चारों तरफ से देखो आप स्थल से घिरा हुआ राज्य है जिसका नाम है हरियाणा। अगर प्रमुख नदी के बारे में बात करो तो घग्गर है, घग्गर हकड़ा नदी के रूप में जाना जाता है, घग्गर आप लोग सुनोगे। मारकंडा नदी है जो बहुत ज्यादा फेमस नहीं है। सरस्वती बहुत जो विलुप्त हो गई है और वैदिक कालीन से सरस्वती का नाम आप देख ले देखते होगे, बहुत प्रसिद्ध नदी थी सरस्वती।
तो सरस्वती नदी के बारे में आप लोग याद रखना, घग्गर के बारे में याद रखना, सोम नदी के बारे में याद रखना, चौटांग छोटी छोटी नदी है, साहिबी नदी है, कृष्णावती के बारे में याद रखना, इंदौरी नदी के बारे में बात करना। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं फिर से बता दे रहा हूं, घग्गर याद रखना, सरस्वती के बारे में याद रखना, सोम नदी याद रखना और एक कृष्णावती नदी याद रखना। तो देखो इंदौरी भी मैंने बताया, ठीक है। अब इसमें प्रमुख नहर के बारे में अगर बात करूं तो जो आपका हरियाणा राज्य का जो प्रमुख नहर है उस प्रमुख नहरों में आता है इंदिरा गांधी नहर और इसके अलावा पश्चिमी यमुना नहर के रूप में जाना जाता है। आपको बता दूं कि राज्य का एकमात्र गर्म चश्मा, गर्म चश्मा यानी हॉट स्प्रिंग क्या होता है। देखो एक आता है हॉट स्प्रिंग, मैंने चर्चा किया कौन से शब्द का, मैं इसे हटा दे रहा हूं, उम्मीद है आप लोग नोट कर लिए होंगे। देखो मैं बात कर रहा हूं हॉट स्प्रिंग, बहुत सारे बच्चे इसको समझ नहीं पाते ना, हॉट स्प्रिंग। देखो और मैं पहले भी बता चुका हूं, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखा करो और अच्छा पसंद लगे तो उसको आप लोग लाइक करो और ज्यादा से ज्यादा लोगों को दिखाओ ताकि सभी लोग इसका फायदा उठा पाए और मुझे भी थोड़ा एनर्जी मिल पाए, है ना। हॉट स्प्रिंग का मतलब क्या होता है कि जो भू होता है, जो धरती होती है, इस धरती के अंदर से जो होता है गर्मी जो मिलता है, मतलब जो पृथ्वी हमारा अर्थ जो गर्म होती है सूर्य के प्रकाश से तो होती है, लेकिन इसके बावजूद जो धरती के गर्भ से यानी भूगर्भ से जो इसकी गर्मी जो है, एनर्जी जो है बाहर आती है और इससे बाहर होने से जो जल का बुलबुला के रूप में जब ये ऊपर आना शुरू होता है, वो गर्म जल को ही हम लोग बोलते हैं हॉट स्प्रिंग, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, तप्त चश्मा, और इसको बोलते हैं हॉट स्प्रिंग। और कभी-कभी तो इससे लोग स्नान भी करते हैं और कभी-कभी इतना गर्म होता है कि उससे आपके शरीर को हानि भी पहुंचता है। तो ये था हॉट स्प्रिंग की कहानी। तो हॉट स्प्रिंग जिसको गर्म चश्मा के नाम से याद रखना, याद रखना। तो एक यहां पर जगह है जिसका नाम है सोहना, क्या नाम बताया मैंने, सोहना एक जगह है हरियाणा का, जो राज्य का एकमात्र गर्म चश्मा, गर्म चश्मा मतलब वो वाला चश्मा मत समझ लेना, उस जैसा दिखता है, तो हॉट स्प्रिंग के नाम से जाना जाता है। ये सोहना में स्थित है। अगर प्रमुख स्थान में बात करूं तो अंबाला यहाँ का प्रमुख स्थान है, कालका यहाँ का महत्वपूर्ण स्थान है, कुरुक्षेत्र याद होगा आप लोगों को, जो कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध हुआ था, महाभारत की प्रसिद्ध युद्ध हुई थी, कुरुक्षेत्र याद होगा आप लोगों को। पानीपत की भी लड़ाई आप लोगों ने पूछ सुना होगा, 1526 में हुआ था, है ना। इसके अलावा दूसरा पानीपत छप्पन में हुआ था, है ना, और तीसरा भी हुआ था सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। ये सब आप लोग हिस्ट्री में पढ़े होंगे, तो पानीपत के बारे में जान रहे होगे। करनाल, करनाल के बारे में भी जान रहे होगे आप, करनाल भी यहीं हरियाणा में मिलेगा। भिवानी एक शहर है, भिवानी, भवानी नहीं भिवानी, भिवानी शहर भी यहीं मिलेगी आपको। हिसार बहुत ही महत्वपूर्ण है, हिसार भी यहीं मिलेगा आपको। गुड़गांव जो बहुत प्रसिद्ध है, वो गुड़गांव भी आपको यहीं पर हरियाणा राज्य में ही देखने को मिलेंगे। भारत में आपको बता दूं कि जो वैट है, वैट लागू करने वाला पहला राज्य जो है वो आपका हरियाणा है। देखो अब मैं बता रहा हूं किसके बारे में, वैट, थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट को याद रखना आप लोग। मैं बता रहा हूं वैट, वैल्यू एडेड टैक्स है ना, वैट मूल्य वर्धित कर जिसको बोलते हैं, वैट बिक्री कर, आप लोग पढ़े होगे इकोनॉमिक्स में पढ़ोगे, मैं बताऊंगा, घबराने का कोई इशू नहीं है। तो जो वैट था यानी वैल्यू एडेड टैक्स जो है, पूछा जाता है कि ये किस प्रकार का टैक्स होता है ना, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसके बारे में मैं चर्चा करूंगा इकोनॉमिक्स में। तो मैं बता दूं आपको कि हरियाणा पहला राज्य था जो वैट को लागू किया था, यानी वैट लागू करने वाला पहला राज्य कौन था, हरियाणा था। हरियाणा देश का पहला राज्य है जहां सभी गांवों में बिजली पहुंचा दी गई। इसके अलावा सभी गांव जो थे वो पक्की सड़कों से जोड़ दिए गए थे। पानीपत को यहां, यहां पर एक जगह है जिसका नाम है पानीपत, मैं यहां लिख दे रहा हूं, पानीपत, अभी मैंने चर्चा किया पानीपत के युद्ध के बारे में, तीनों युद्ध के बारे में ना। तो पानीपत को भारत का बुनकरों का शहर कहते हैं, भारत के बुनकरों का शहर। अगर क्वेश्चन पूछ दे कि बुनकरों का शहर कौन, तो पानीपत, है ना। कभी कभी फैक्चुअल क्वेश्चन में आ जाते हैं। पिंजौर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, पिंजौर, पिंजौर, पिंजौर यहाँ हिंदुस्तान मशीन टूल्स जो है उसकी कारखाना आपको मिलेगी कहाँ, पिंजौर में। इसके अलावा राज्य में सूरज कुंड का विश्व प्रसिद्ध शिल्प मेला प्रत्येक वर्ष फरवरी में आयोजित किया जाता है ना। याद रखना, क्या बोला मैंने, सूरज कुंड का विश्व प्रसिद्ध मेला, सूरज कुंड, सूरज कुंड का प्रसिद्ध जो मेला है वो प्रसिद्ध मेला जो है वो शिल्प मेला जो है वो प्रत्येक वर्ष फरवरी में आयोजित की जाती है। तो दोस्तों ये था आपका हरियाणा राज्य से संदर्भित सारे तथ्य जो आप लोगों को समझ में आई होगी। प्रसिद्ध स्थलों से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पानीपत कुरुक्षेत्र जैसे यहाँ पर क्षेत्र सम्मिलित थे। तो ये थी हरियाणा राज्य की कहानी। अब मैं चलता हूं अगले राज्य की तरफ, रुख करता हूं आप लोगों को। और मैं जम्मू कश्मीर से स्टार्ट किया था, हिमाचल प्रदेश से स्टार्ट करते हुए आगे बढ़ा था और ये साइड से तटीय प्रदेश की ओर चला था, फिर इधर सारे खत्म कर दिए थे मैंने। हरियाणा आज मैंने खत्म कर दिया दोस्तों। आज मैं चलता हूं मध्य का एक राज्य है जिसका नाम है मध्य प्रदेश। तो मैं इसको हाईलाइटर कर दे रहा हूं, आप लोग देख लो ये राज्य जो दिख रहा है ना। अब मैं पढ़ने वाला हूं एक अलग राज्य जिसका नाम होगा मध्य प्रदेश, जिसकी राजधानी है भोपाल, जो वन के दृष्टिकोण से सबसे अच्छा स्थान रखता है ना भोपाल। और याद रखना कर्क रेखा के बीचों बीच ये भोपाल शहर पड़ता है। तो मैं इस पे चर्चा करूंगा अब अगला पॉइंट जिसका नाम होगा मध्य प्रदेश, एमपी। और एमपी से एक अलग राज्य का गठन हुआ था, इसका भाई छत्तीसगढ़, इसके बारे में मैं अलग से बताऊंगा एक नवंबर 2000 को, है ना। तो इसके बारे में मैं चर्चा करूंगा। फिलहाल मैं आपको इसके विश्लेषण पे चलता हूं। मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश की जो राजधानी थी, जो capital of Madhya Pradesh MP की जो राजधानी है वो है आपको भोपाल। आपको बता दूं कि भोपाल गैस त्रासदी की घटना भी 84 में घटी थी, मिथाइल आइसोसाइनाइड के गैस के रिसाव के यानी लीकेज की वजह से। याद रखना ये सब क्वेश्चन साइंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राजधानी क्या था, भोपाल। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा शहर कौन है, बिगेस्ट सिटी ऑफ एमपी, सबसे बड़ा शहर कौन है, तो याद रखना सबसे बड़ा शहर है <clears throat> इंदौर। सबसे बड़ा शहर कौन है दोस्तों, इंदौर। अगर पूछेगा टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट, यहां पर कुल जिलों की संख्या कितनी है, तो कुल जिले जो हैं, टोटल जिले जो हैं यहां पर 55 है। याद रखना बहुत सारे बुक में आपको 51 मिलेगा, लेकिन फिर 51 के बाद वो बढ़ गया था, 55 हो गया है, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ की राजभाषा क्या है, <clears throat> यहाँ की राजभाषा क्या है, तो यहाँ की राजभाषा बेसिकली क्या है दोस्तों, तो हिंदी है राजभाषा, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका गठन कब हुआ, यानी मध्य प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ, तो इसका गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 1956 को। मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ, फर्स्ट नवंबर 1956 को। अब मैं चलता हूं इसके सीमा क्षेत्रों का अवलोकन करने के लिए, जैसा मैं पहले भी बता चुका हूं आप लोग को। अब मैं इसे हटा देता हूं।
अब मैं इसके सीमा को रेखांकित करूँगा। आप देख पा रहे हो मैप में, जैसा कि मैं लिख पा रहा हूँ मध्य प्रदेश। देखो आप मैप में देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा मैप एमपी है ना, ये मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश के उत्तर में आप देखोगे तो बेसिकली उत्तर बोलो या उत्तर पूर्व बोल सकते हो, नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ में देखोगे तो नॉर्थ में आपको बेसिकली जो राज्य दिखेगा वो राज्य कौन सा है, यूपी, या फिर आप बोल सकते हो नॉर्थ ईस्ट में जो आपका राज्य है वो है उत्तर प्रदेश। अगर आप मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिम भाग में जाओ तो देखो उत्तर पश्चिम भाग में कौन सा राज्य आपको दिख रहा है बच्चों, तो यहाँ पर आपको दिखेगा राजस्थान, है ना। तो यानी आप बोल सकते हो कि नॉर्थ वेस्ट में आपको राजस्थान, जबकि नॉर्थ में आपको उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप मध्य प्रदेश के पश्चिम में आ जाओ तो देखो आप बताओ कौन सा राज्य है, तो गुजरात। तो मध्य प्रदेश के पश्चिम में आपका कौन सा राज्य है बच्चों, तो गुजरात राज्य हो गया, ठीक है। अगर मध्य प्रदेश के दक्षिण में बात करोगे तो देखो दक्षिण में कौन सा राज्य है, तो ये दक्षिण में आपको राज्य दिखेगा महाराष्ट्र। तो मध्य प्रदेश के दक्षिण में आपको राष्ट्र दिखेगा महाराष्ट्र, ठीक है ना। अब मध्य प्रदेश के पूर्व में बात करोगे तो मध्य प्रदेश के पूर्व में देखो कौन सा राज्य है दोस्तों, छत्तीसगढ़। तो मध्य प्रदेश के पूर्व में हो गया छत्तीसगढ़। और मैंने अभी बताया कि फर्स्ट नवंबर 2000 को राज्य का गठन हुआ था, जो मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ बना, जिसका गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 2000 को, ठीक है। तो ये थी मध्य प्रदेश के सीमाओं से संबंधित। अगर आपसे पूछा जाए कितने राज्य टच करते हैं, तो मैंने बताया उत्तर में उत्तर प्रदेश, और फिर मैंने बताया कि उत्तर पश्चिम में राजस्थान है, इसके बाद पश्चिम में मैंने बताया गुजरात है, इसके बाद मैंने दक्षिण में बताया महाराष्ट्र है, और मैंने पूर्व में बताया छत्तीसगढ़ है। यानी कुल पाँच राज्य से लगभग ये टच कर रहा है मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश की सबसे ऊँची चोटी आप देखोगे तो उसका सबसे ऊँची चोटी जो है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है इसका, सबसे ऊँची चोटी जो हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में, सबसे ऊँची चोटी जो है वो है धूपगढ़ी। धूपगढ़ी, पंचमढ़ी, ये सबका नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये धूपगढ़ी जो है ये महादेव श्रेणी पर है, महादेव श्रेणी पर है स्थित धूपगढ़ी, ठीक है। अब नोट करके आप लिख सकते हो चाहो तो। तो जो पहले, सबसे पहले जो है, मतलब स्टार्टिंग में जबलपुर को राज्य की राजधानी के रूप में चिन्हित किया गया, किया जा रहा था, है ना, जबलपुर। यानी अगर पूछा जाएगा कि पहले किस राज्य, किस जगह को इसकी राजधानी बनाने का सोचा जा रहा था, तो जबलपुर को मध्य प्रदेश की राजधानी बनाने के लिए चिन्हित किया जा रहा था। परंतु अंतिम क्षणों में उस निर्णय को पलटकर भोपाल को राज्य की नवीन राजधानी घोषित कर दिया गया। मतलब बनाने वाला था किसको, जबलपुर को, उसके बाद अंतिम क्षण में किसको घोषित कर दिया, तो अंतिम क्षण में उसको भोपाल राज्य को घोषित कर दिया, ठीक है। अब मैं चलता हूं, इसे हटा देता हूं। सबसे पहले किसको, जबलपुर को, उसके बाद किसको बना दिया गया, अंतिम निर्णय भोपाल, है ना।
अब अगर मैं इसके लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करूँगा तो मध्य प्रदेश के लेजिस्लेटिव असेंबली की संख्या है 230। अगर मैं लोकसभा की बात करूँगा तो लोकसभा के सदस्यों की संख्या यहाँ पर 29। अगर मैं राज्यसभा की बात करूँ तो यहाँ पर राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है इलेवेंथ। और यहाँ पर मैंने लेजिस्लेटिव काउंसिल बताया नहीं, लेजिस्लेटिव काउंसिल बताया नहीं, मतलब ये जो विधानमंडल होगा ये विधानमंडल होगा एक सदनीय। अब भारत में हीरा का खान के लिए बहुत प्रसिद्ध है और प्रथम स्थान रखता है, आप लोग सुने होंगे पन्ना, पन्ना का खान। और आप लोग देखे होंगे कि यहाँ पे जितने भी आपके आभूषण दुकान वगैरह होते हैं उस शॉप में लिखा रहता है पन्ना लाल ज्वेलरी, है ना, ऐसा लिखा रहता है पन्ना लाल दुकान, ऐसा कुछ लिखा हुआ रहता है वो आभूषण के दुकान में पन्ना लाल लिखा रहता है ना। तो ये पन्ना, पन्ना बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये हीरे की खान के लिए फेमस है, एग्जाम में आने वाला प्रश्न है। मध्य प्रदेश की जो सबसे प्रमुख और लंबी नदी है वो है नर्मदा नदी। अगर आप अकॉर्डिंग टू दिस मैप, अगर इस मैप पे अध्ययन करो तो आप देख पा रहे हो ये जो नर्मदा नदी है, ये नर्मदा नदी है। एक्चुअल में नर्मदा नदी जो है ये बहना चाहती है, ये अकॉर्डिंग टू स्लोप, भारत के स्लोप के अनुसार ये जा रही होती है किधर, पूर्व दिशा में, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, पूर्व दिशा में उसके ढाल के अनुसार ये फिर से रिफ्ट वैली से होते हुए बहती है और ये पश्चिम की ओर यहाँ पर अरबियन सी, अरब सागर की ओर बहती है, है ना। आप जितनी भी बड़ी नदियाँ देखोगे सभी बड़ी नदियाँ बे ऑफ बंगाल में गिरती है, लेकिन ये बड़ी नदियाँ हैं, लेकिन ये बड़ी नदियाँ नर्मदा और एक नदी और मैंने बता दे रहा हूँ ताप्ती, ये दोनों नदियाँ आप देखोगे पूर्व की तरफ बना होता है, लेकिन हल्का सा पूर्व की तरफ बह के फिर ये, और ये दोनों नदियाँ मैंने जो बोला कौन कौन सा, नर्मदा और ताप्ती, ये दोनों नदियाँ जो है ये रिफ्ट वैली बनाता है। तो मैंने बताया नर्मदा और Tapti, it is also called Tapi, ये रिफ्ट वैली बनाता है, रिफ्ट वैली, रिफ्ट वैली यानी भ्रंश घाटी का निर्माण करता है। मैं पहले के वीडियो में भी बता चुका हूं भ्रंश घाटी क्या होता है, मैं उस पर थोड़ा सा चर्चा कर देना बेहतर समझता हूं, तो मैं बता देता हूं आपको भ्रंश घाटी क्या होता है। देखो उम्मीद है यहां पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा ये सारा। तो देखो भ्रंश घाटी क्या होता है दोस्तों, अच्छे से समझना ये कॉन्सेप्ट है। रिफ्ट वैली और रैम वैली में क्या अंतर था। भारत की तीन नदियां हैं जो रिफ्ट वैली से होकर गुजरती है, नर्मदा, ताप्ती या तापी या दामोदर नदी। ये तीनों नदियां रिफ्ट वैली से भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। सपोज करो मैंने ये एक आपका डायग्राम लिया, सपोज करो मैंने ये डायग्राम लिया, ये मान लो स्थल भाग है, ठीक है ना, ये स्थल भाग है। अब ये स्थल भाग में क्या हुआ, अचानक से यहाँ पर कुछ दरारें पड़ी, कुछ विध्वंस हुआ, कुछ प्लेट टेक्टोनिक की घटनाएँ घटी, जिसकी वजह से ये जो है क्षेत्र आपका धंसकर क्या हो गया, नीचे चला गया। मतलब ये वाला क्षेत्र नीचे धंसकर चला गया। सपोज करो ये आपका था और ये धंसकर नीचे चला गया। अब इसका मैप रहेगा कुछ इस प्रकार से। क्यों भाई? क्योंकि ये वाला पार्ट धंसकर क्या हो गया, नीचे चला गया, और जैसे ये वाला पार्ट्स में था ये पार्ट तो अब हट गया, अब ये धंस के कहां चला गया दोस्तों, नीचे चला गया है, ठीक है। तो ये पार्ट जो धंस कर नीचे चला है, कालांतर में ये नदियां जब बह रही थी तो ये नर्मदा नदी भी इसमें प्रवेश की, और दूसरा फिर जो बना हुआ था इसमें ताप्ती नदी भी प्रवेश की, यानी दोनों भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। तो भ्रंश घाटी वही है जब बीच वाला क्षेत्र क्या हो जाए, नीचे धंस जाए। इसी के ऑपोजिट अगर आप ले लो, तो ऑपोजिट में क्या होता है ना, इसके ऑपोजिट एक आता है रैंप वैली। तो what is the difference between rift valley and ramp valley, वो मैं क्लियर कर दिया कि रिफ्ट वैली क्या होता है, बीच वाले समतल क्षेत्र किसी कारणवश प्लेट टेक्टोनिक के द्वारा किसी कारणवश क्या होता है, भूगर्भ में समा जाते हैं, वो धंस जाता है नीचे, जिससे लास्ट का दोनों सिरा जो होता है उठा हुआ प्रतीत होता है, जबकि नीचे का सिरा धंस जाता है, बीच वाला क्षेत्र गड्ढा हो जाता है और उसी से नदियां प्रवाहित होती है, तो उसे रिफ्ट वैली कहते हैं, ठीक है ना। अब इसके ऑपोजिट क्या होता है कि समतल स्थान रहता है, लेकिन वो बीच वाला क्षेत्र धंसने की बजाय ये साइड वाला क्षेत्र ऊपर हो जाता है, मतलब ये सेम रहेगा, बट इसका देखो मैं ये दूसरा फिगर बता रहा हूं ना, याद रखना, ये रैम वैली का मैंने बता रहा है। तो ये क्या होता है, साइड वाला क्षेत्र क्या हो जाता है, अप थ्रस्ट हो जाता है, यानी ऊपर की ओर उठ जाता है और नीचे वैसे ही रहता है। देखो दोनों पिक्चर सेम रहेगा, इसका रिजल्ट भी सेम इसी तरह का रहेगा, है ना, लेकिन अंतर था कि ये दोनों उठा था और इसमें अंतर था कि ये बीच वाला क्षेत्र धंसा था। तो इस क्षेत्र को बने हुए को हम लोग बोलते हैं रैम वैली। तो एग्जाम में पूछ सकता है रैम वैली से होकर गुजरने वाली नदी कौन सा है, ब्रह्मपुत्र। तो उसके बारे में मैं चर्चा भी नहीं कर रहा हूं, फिलहाल मैं अपने पॉइंट की ओर आता हूं। तो मध्य प्रदेश की सबसे प्रमुख और लंबी नदी जो बताया मैंने, वो क्या बताया, नर्मदा नदी के बारे में बताया। यह रिफ्ट वैली से होकर गुजरती है। रिफ्ट वैली मैंने क्या होता है ये समझा दिया आप लोगों को। तो यह रिफ्ट वैली की मदद से पश्चिम की ओर बहती है। देख लो आप, ये पूर्व की ओर बहना चाहती थी लेकिन किधर बहती है, पश्चिम की ओर बहती है। और उसके उत्तर में विंध्य और दक्षिण में सतपुरा का रेंज है। आप अच्छे से देखना यहाँ पर मैप में, आप ये जो नर्मदा नदी देख रहे हो ना, यहाँ पर जो मैंने बना दिया रेड कलर से ना, ये विंध्याचल की श्रेणी है। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ विंध्य पर्वत है ना, विंध्य की श्रेणी है। और ये जो आप देख रहे हो राजपीपला, महादेव, मैकाले, सब श्रेणी में फिर से पढ़ाऊंगा, घबराना नहीं, अभी तो स्टार्ट है, ट्रेलर है दोस्तों, अभी पिक्चर बाकी है। ये छोटी छोटी मगर मोटी बातें पूरे राज्यों के विश्लेषण में बता रहा हूं, अभी मैं कुछ भी स्टार्ट नहीं किया हूं। इस चैप्टर के बाद जो मैं बताऊंगा ना, वो देखना कितना कॉन्सेप्चुअल होगा। तो ये विंध्य का श्रेणी है और ये जो श्रेणी है ये कौन सा श्रेणी है दोस्तों, तो सतपुरा का श्रेणी है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि विंध्य और सतपुरा के बीच में कौन सी नदी है, तो नर्मदा नदी है। अगर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ दे कि नर्मदा और ताप्ती के बीच में कौन सा पर्वतीय श्रेणी है, तो सतपुरा का पर्वतीय श्रेणी है, ठीक है। अब मैं चलता हूं अगले पॉइंट की ओर। तो उत्तर में आपको विंध्य पर्वत दिख रहा है, दक्षिण में आपको सतपुरा की रेंज दिख रही है, जैसा मैंने मैप में दिखाया आपको। इसके दक्षिण में ताप्ती नदी है, जो मैंने मैप में दिखाया आपको, है ना, जो रिफ्ट वैली से होकर गुजरती है। मैंने ये सारी चीजों के बारे में आप लोग को बता दिया। अब मैं चलता हूं इसकी प्रमुख नदी के बारे में। तो ये जो राज्य है जो हम लोगों को विश्लेषण करना है वो मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश में बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नदियां भी बहती है। जैसे महत्वपूर्ण नदी में मैं नाम ले रहा हूं, यहां पर देखोगे आप, आ, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है भाई, तो यमुना नदी उधर दिख रहा है। तो मैं यमुना का चर्चा नहीं कर रहा हूं, मैं बता रहा हूं आपको जो नर्मदा नदी। देखो सबसे पहले मैं बता रहा हूं नर्मदा नदी जो है, नर्मदा नदी के किनारे कोई आ, कुछ शहर बसे हुए हैं जिसका नाम है धार। आप लोग सुना होगा धार और जबलपुर। मैं अलग से पॉइंट भी बताऊंगा। तो ये नर्मदा नदी जो दिख रहा है ना, तो नर्मदा नदी के तट पर बसा शहर है धार, जबलपुर। एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ सकता है ना? अब जैसे पूछेगा, मैं कुछ प्रमुख नदी का नाम पहले ले लेना आवश्यक समझता हूँ। चंबल नदी ले लो आप। चंबल नदी है, सिपरा नदी है, काली सिंध नदी है, पार्वती नदी है आ, इसके अलावा आपका सिंध बेतवा नदी है, ठीक है, कूनो नदी है, केन भी है, धसान भी है, छिपरा भी है जो उज्जैन शहर है, छिपरा नदी के किनारे बसा हुआ उज्जैन शहर, बहुत बार एग्ज़ाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। टोंस नदी है, तवा नदी है, एक बहुत इंपॉर्टेंट है तवा नदी, जो पंचमढ़ी पहाड़ी धूपगढ़े है ना, तो पंचमढ़ी के महादेव पर्वत से निकलती है तवा नदी, याद रखना ना। एक पेंच है, मंदाकिनी है और एक माही नदी। माही नदी को भी याद रखना क्योंकि कर्क रेखा को दो बार काटती है नदी, माही नदी है ना। माही नदी कर्क रेखा को कितनी बार काटती है? दो बार काटती है। वर्धा नदी है, वेन गंगा याद रखना, शक्कर नदी भी है और सोन तो बिल्कुल याद रखना क्योंकि पटना के पास ये गंगा में मिलती है। देखो मैं इसको मैप के द्वारा ड्रॉ कर दे रहा हूं। रिफ्ट वैली, रैम वैली, उम्मीद है दोस्तों समझ में आ रही होगी आप लोगों को। नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं इसको क्लियर कर दूंगा। मैं पढ़ रहा हूं मध्य प्रदेश के बारे में, जिसकी राजधानी भोपाल है, और इसके बारे में मैं चर्चा कर रहा था। अभी मैंने चर्चा किया सोन के बारे में। मतलब अगर आप थोड़ा सा रफ स्केल देख लो भारत का, तो मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ। सपोज करो मैंने ये नदी का नाम लिया, सपोज करो ये गंगा नदी है। गंगा की सबसे बड़ी सहायक, सबसे भारत का सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है? यमुना, है ना। और यहाँ पर चंबल है, बेतवा है, केल है, काली सिंध है, बहुत सारी नदियां हैं। अब मैं जो चर्चा कर रहा हूं वो चर्चा कर रहा हूं अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है एक नर्मदा नदी, ठीक है। ताप्ती इसके बगल से यहां से है, ताप्ती को मत जोड़ देना उससे। और यहीं से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सोन। मैं इस नदी का नाम क्या बोला दोस्तों? सोन। बहुत लोगों को शिकायत होगी कि रेड पेन से सर बना रहे हैं, तो देखो मैं इसको फिर से ये ब्लैक कर दे रहा हूं। ये नदी जो बताया मैंने सोन बनाया, ठीक है। ये अमरकंटक की पहाड़ी से निकलने वाली नदियां, एक तरफ ये नर्मदा जो आपका अरब सागर में आके आ जाती है, गिर जाती है, और ये अमरकंटक से निकलने वाली एक नदियां जो सोन गंगा नदी में आके मिल जाती है, और गंगा में जहां पर मिलती है इस शहर का नाम है पटना, पाटलिपुत्रा, उदयन द्वारा स्थापित शहर पाटलिपुत्रा, है ना। तो ये हो गया आपका सोन नदी, ठीक है। अब मैंने बताया आपको सोन नदी के बारे में, पटना के पास गंगा के पास ये मिलती है, ठीक है। अब देखो, आप देखोगे कि मध्य प्रदेश जो है सोयाबीन में, सोयाबीन के उत्पादन में ये पहला स्थान रखता है, इसलिए सोया प्रदेश के रूप में इसको जाना जाता है। सोयाबीन, सोयाबीन उत्पादन में ये पहला स्थान रखता है। इसके अलावा चना उत्पादन भी यहाँ पर बहुत सारी चीजों में देखने को मिलेंगे। मध्य प्रदेश जो है, मध्य प्रदेश का जो पहला राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली। फर्स्ट जो राष्ट्रीय उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश का, उसका नाम है कान्हा, कान्हा किसली। <clears throat> बेसिकली कान्हा के नाम से मशहूर है ये, और ये एक बारह सिंगा यहाँ पाया जाता है। याद रखना दोस्तों, इस कान्हा में कौन सा जीव पाए जाते हैं? बारह सिंगा जानवर पाए जाते हैं, है ना, बारह सिंगा जानवर पाए जाते हैं। नेशनल न्यूज प्रिंट कहाँ आपको मिलेगा? तो नेशनल न्यूज प्रिंट और जो पेपर मिल है वो पेपर मिल मिलेगा नेपानगर। याद रखना, अखबारी कागज के लिए फेमस है नेपानगर, बहुत बार अनेकों बार एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, इसलिए याद रखना। इसके अलावा सिक्योरिटी पेपर मिल अगर पूछेगा तो सिक्योरिटी पेपर मिल भी होशंगाबाद में है, होशंगाबाद है ना। करेंस छा करेंसी करेंसी जो छपता है, करेंसी छापा खाना पूछेगा तो वो देवास में आप जानते होंगे। इसके अलावा है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड जो भोपाल में आपको ब्रिटेन के सहयोग से बनाया गया, याद रखना। इसके अलावा बाधव राष्ट्रीय उद्यान बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बाधव या बांधव, बांधव राष्ट्रीय उद्यान ये भी कहां मिलेगा आपको? तो मध्य प्रदेश में मिलेगा और ये गुफा वगैरह के लिए जाना जाता है, बांधव राष्ट्रीय उद्यान, है ना। सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है वो भारत का कहां पर है? वन प्रदेश जो है वो कहां पर है? सबसे अधिक वन कहां पाया जाता है? मध्य प्रदेश में ही पाया जाएगा। यहां पर विश्व प्रसिद्ध कुछ ऐसे जगह मिलेंगे, जैसे खजुराहो का मंदिर आपको मिलेगा, उज्जैन क्षेत्र मिलेगा जो क्षिप्रा नदी किनारे, अमरकंटक की श्रेणी मिलेगी, ओंकारेश्वर, ये सब आदि मिलेंगे, है ना। कुछ मध्य प्रदेश के शहर के उपनाम है जो मैं लिख दे रहा हूं आप लोग को, ध्यान रखना। उम्मीद है ये सारी चीजें कॉन्सेप्चुअल चीज समझ में आ रही होगी। अब जैसे ये देखो, यहां से क्वेश्चन पूछ देता है ना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे भारत का इथोपिया किसको कहते हैं, भारत का इथोपिया, देखो भारत का इथोपिया के नाम से जाना जाता है मध्य प्रदेश, याद रखना, भारत का इथोपिया के नाम से जाना जाता है मध्य प्रदेश। अगर आपसे पूछे तानसेन की नगरी किसे कहा जाता है, तानसेन की नगरी ग्वालियर को कहा जाता है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है ग्वालियर कहाँ है, मध्य प्रदेश में, है ना, ग्वालियर को कहा जाता है। अगर आपसे पूछे मध्य प्रदेश का मुंबई किसे कहते हैं, मध्य प्रदेश का मुंबई किसे कहते हैं, तो याद रखना मध्य प्रदेश का मुंबई कहते हैं इंदौर को, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे झीलों का शहर किसको कहते हैं, झीलों का शहर, टाउन ऑफ लेक्स, झीलों का शहर, तो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था भोपाल में, तो भोपाल को कहते हैं हम लोग झीलों का शहर। अगर आपसे पूछते हैं महाकाल की नगरी किसे कहते हैं, महाकाल, महाकाल नगरी बोल सकते हो आप, या महाकाल की नगरी बोल दो, कुछ भी जो मन आए बोल दो। तो महाकाल की नगरी किसे बोलते हैं, तो ये बोलते हैं किसको, उज्जैन को, ठीक है। अगर आपसे पूछते हैं पर्यटकों का स्वर्ग किसको कहते हैं, तो पंचगढ़ी को। पर्यटकों का स्वर्ग किसको कहते हैं, तो पंचगढ़ी को। धूपगढ़ी, पंचगढ़ी, ये सब याद रखना दोस्तों, बहुत एग्जाम में आ सकता है ना। संगमरमर नगरी किसे कहते हैं, तो भेड़ा घाट। संगमरमर नगरी किसे कहते हैं, तो भेड़ा घाट। भेड़ा घाट कहाँ है बच्चों, तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे कि शिल्प कला तीर्थ किसे कहा जाता है, तो खजुराहो। शिल्प कला तीर्थ के नाम से किसे जाना जाता है, तो खजुराहो। तो पूछ देगा खजुराहो कहाँ है भाई, तो मध्य प्रदेश में, ठीक है ना। अब अगर आपसे पूछ दे कि मैगनीज नगरी किसको कहते हैं, तो बालाघाट। मैगनीज नगरी किसे कहते हैं, तो बाला घाट को कहते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछे मध्य प्रदेश की लखनऊ किसको कहते हैं, तो सिवनी।
एमपी का लखनऊ। देखो एमपी का मुंबई पढ़ा, एमपी का इथोपिया पढ़ा, है ना, भारत का इथोपिया पढ़ा। तो ये एमपी का लखनऊ अगर आपसे पूछ दे तो एमपी का लखनऊ है सिवनी, और ये सिवनी कहाँ है दोस्तों? तो मध्य प्रदेश में। इसको बढ़िया से आप लोग पढ़ लेना, एक बार बढ़िया से लिख लेना और ये सब पॉइंट को अपने दिमाग में रखना। अगर आपसे पूछा जाए कि बौद्ध जगत की पवित्र नगरी के नाम से किसे जाना जाता है, तो सांची को याद रखना। बौद्ध जगत की पवित्र नगरी के रूप में सांची को जाना जाता है, जबकि मंदिर मूर्तियों का जो नगर है वो उज्जैन को कहा जाता है। तो दोस्तों उम्मीद है समझ में आ रही होगी, मैं इसे हटाना चाहूंगा। अब मैं चलता हूं अगले पॉइंट की तरफ। कुछ इंपॉर्टेंट गुफा का नाम है, पॉइंट है, उसको लिख लेना आप लोग। जैसे भीमबेटका, देखो मध्य प्रदेश में जनजातीय समूह भी बहुत सारे देखने को मिलते हैं, वो अलग से मैं बता दूंगा। सभी जनजातीय अनुसूचित जाति जनजाति का सब एक टॉपिक ही लाऊंगा। तो भीमबेटका जो है मध्य प्रदेश के रायसेन जिला, एक जगह है रायसेन जिला, तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। एक पूरा पाषाणिक पूरा स्थल है, पूरा पाषाणिक पूरा स्थल मिला है पैलियोलिथिक एज का, तो पूरा पाषाणिक स्थल है वो एमपी के रायसेन जिले में स्थित है। पूरा पाषाणिक स्थल या आप बोल सकते हो स्थान, जहां पर मानव की सबसे प्राचीनतम अवशेष, बहुत सारे जो मानव के प्राचीनतम अवशेष हैं उसके साक्ष्य यहां पर मिले हैं। और आपको बता दूं कि भीमबेटका जो है यूनेस्को की सूची में शामिल भी है। दूसरा नाम लूंगा मैं बाघ की गुफा। देखो नाम से ही दोस्तों फेमस है बाघ, बाघिनी, है ना। इंदौर और बड़ोदरा, दो शहर के नाम, दो शहर का मैं बता रहा हूं, इंदौर और बड़ोदरा। इंदौर और बड़ोदरा के बीच में एक नदी है जिसका नाम है बाघनी नदी, और उसी बाघनी नदी के किनारे ये स्थित है बाघ का गुफा। ये गुफा जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है। आप देखते होंगे अजंता और एलोरा गुफा का नाम सुने होंगे, तो अजंता और एलोरा की तर्ज पर ही इसे बाघ के गुफा को बनाया गया है। अब मैं अगले गुफा के बारे में चर्चा करूंगा, उदयगिरी गुफा। उदयगिरी गुफा तो मध्य प्रदेश के विदिशा में, मध्य प्रदेश के विदिशा में स्थित है उदयगिरी गुफा। इसके अलावा आप उदयगिरी देखो उड़ीसा में भी देखोगे, है ना, उड़ीसा में भी, लेकिन ये मध्य प्रदेश वाले का मैं चर्चा कर रहा हूं विदिशा का, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों ये सारी चीज जो आपको दिख रहा है ये मध्य प्रदेश से रिलेटेड सारी चीजों के बारे में आप लोगों को कॉन्सेप्चुअल समझ में आई होगी। तो आज का जो मेरा विश्लेषण था वो था मध्य प्रदेश से। आप लोग को मध्य प्रदेश से जो अलग हुआ था मैंने लिख दिया था छत्तीसगढ़, मतलब इसका जो छोटा भाई था वो कौन था, छत्तीसगढ़, जो फर्स्ट नवंबर 2000 को इसका एस्टेब्लिश्ड हुआ था, निर्माण हुआ था। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को मध्य प्रदेश के संदर्भ में सारी बातें समझ में आई होगी। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि जब आप बेल आइकन दबाओगे तो मैं बहुत सारे नए नए चीज़ों को लेकर आ रहा हूं, उन सारी चीज़ों का विश्लेषणात्मक रूप आपको देखने को मिलेगा आपके मोबाइल, आपके सिस्टम में। तो दोस्तों पसंद आए तो लाइक करना और खूब इसे शेयर करना। तो फिर से मैं मिलता हूं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.